नमस्कार, फिर से एक नया रेश्पी लेके आगा है फ्रेंड बहुत ही यूनिक और बीना सामान के फ्रेंड और बीना मसाला के है तो ये रेश्पी बहुत ही यूनिक है फ्रेंड और बहुत ही टेश्टी तो इसको लिए लिए हैं सेमुलिन एक बाल फ्रेंड मीडियम साइद बॉल से ले लीजिएगा और नारियल पाउडर सिर्फ नारियल पाउडर से आप बनाएए सेमलेन बॉल फ्रेंड तो देखिए यहां दो बड़ा चमच नारियल पाउडर ले लीजिए फ्रेंड और हरी मिर्च और एक बड़ा चमच सामर मसाला तो दोमनट में ये नमकीन बनकर तयार हो जाएगा फ्रेंड तो चलिए हम बनाते हैं बस दोमनट में ये टेश्टी नमकीन बस मिर्च को इस तरह छोटा-छोटा करके काट लेना है फ्रेंड समुलिन के साथ ही इसको फ्राई कर लेंगे इस तरह सारे मिर्च को काट लेंगे बस बारीख ही काटेंगे फ्रेंड मोटा नहीं काटेंगे देखे फ्रेंड हम सारे मिर्च को काट लिया अब इसको चलिए गॉयल कर लेते हैं फ्रेंड बस थोड़ा सा देखे फ्रेंड गैस पर कडाली को रख दिये हैं देखे कड़ा ही गर्म हो गया इसमें तेल नहीं डालना है पानी से ही बना लेंगे फ्रेंड ये सेमोलिन नमके प्रस हाप छोटा गलास पानी डालिएगा पानी को बॉयल होने दीजिए फ्रेंड देखे फ्रेंड फ्लेम फूल रखिए और इसमें सेमोलिन को डाल दीजिए प पानी बॉयल हो गया अब हम इसको डाल लेंगे फ्रेंड डालने के बाद इसको इस तरह चलाईए फ्रेंड और इसमें नारियल कॉडर और ये मसाला भी डाल लेंगे फ्रेंड असादनुसार नमक डाल लीजिए यह देखिए पानी पूरा हमारा देखिए कडाही में सुख गया अब हमें छोटी चमच हम वाइल डाल लेंगे फ्रेंड रिफाइंड ओयल ही डालेंगे और इसको चला लेंगे अ कि इतना अच्छा हमारा ये हो गया अब इसको हम एक बटन में निकाल लेंगे और ठंधा होने देंगे अध्यां में देखे फिर अब इसमें हम शिम्ल लाल मिर्च मिक्स करेंगे अच्छे से एक चोटा चमट सीम्ला लाल मिर्च मिक्स किजिएगा फ्रेंड बिल्कुल ठंडा होने के बाद अब यह देखे कलर कितना अच्छा निखर गया अब देखिए हम इसको थोड़ा सा हाथों पे तेल लगाएंगे और बस इसको नॉट्स के तरह बना लेंगे यह देखिए बिल्कुल इस तरह हाथों पे तेल जरूर लगाएंगे यह देखिए इस तरह सब एक सब एक साइज के बना लेंगे देखिए प्रेंट कडाही गैस पे रख दिये हैं अब यह देखिए और इसमें रिफाइन फंप डाल लेंगे प्रेंट जादा नहीं डालेंगे तेल को बिल्कुल हीट होने देंगे गर्म ओने देंगे देखे प्रेंट तेल बिल्कुल गर्म हो गया ख्लेम मीडियम ही रखेगा और एक एक को डाल लीजिए ये नारियल पाउडर नमकीन एक दम दमदार बनके तयार हो जाएगा कि दो मिनट का ये नासता है इसके धीरे धीरे पलटियेगा तेज से नहीं पलटियेगा फ्रेंट ये देखिए थोड़े से सेमोलिन में कितना अच्छा नासता तयार हो गया आप देखिए फ्रेंट धीरे धीरे पलटते हुए ही इसको छान लीजिएगा ताकि चारों तरफ से कुरकुरा करंची एक दम बनके निकले फ्रेंट ये देखिए देखिए फ्रेंट अब हम एक एक करके देखिए ये कितना अच्छा हो गया अब एक एक करके इसको निकाल लीजिए इसी तरह हम दूसरा भी चान लेंगे पर देखिए बस्त देखिए बदेखिए लग कर देखिए सम्सक्राइ। अब पहले जब दालिएगा तो फ्लेम को मीडियम रखिएगा फिर हाई करके एक दम अच्छे से इसको करंची कर दिजिएगा यह देखिए यह बिल्कुल करंची नम्कीन बनकर तयार हो गया फ्रेंट दोमनट में अब बच्चों के टिफिन में भी फटाक बनाके दे सकते हैं और कोई मेहमान भी आ जाए तो दोमनट में बना लिजिए घर में के समान से ही बन जाएगा फ्रेंट चलिए अब सर्व करते हैं फ्रेंट यह देखिए दोमनट में यह रेजपी बनकर तयार हो गया फ्रेंट बिना टाइम रेश के लिए बनाके रख भी लीजिए तो आपको एक सब्ता तक चलते रहेगा फ्रेंट तो चलिए फ्रेंट यह रेश्पी आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि लाइक सब्सक्राइब सेयर जरूर कीजिए और वेल आइकन प्रेस कीजिए और जटपट-चट फ्रेंट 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 फ्रे RSP के साथ तब तक के लिए नमस्कार नमस्कार